Assalamu alaikum welcome back to my channel food kitchen 92 मैं हूं मेरुकाया और आज हम बनाने जारे हैं बहुत जबरदस्त लाजवाब सी रेसिपी ये हलींग बनाने जारे हैं हम आप लोगों को बहुत पसंद हैगी बहुत ही जबरदस्त और टेस्टी रेसिपी है आप इसे जरूर टॉय कीजिए अपने दोस्तों मटन ये दो मिडियम साइज की प्यास को हमने ब्राउन कर लिया है एक कटोरी धनिया एक कटोरी पदीना एक कटोरी हरी मिर्च एक टी स्पून हमने रोस पाउडर लिया है दो टी स्पून हल्दी दो टी स्पून हमने लाल मिर्च पाउडर लिया है नमक और एक टीजपून गरम मसाला तीन टीबल स्पून अधरक लैसुन को पेस्ट यहाँ पर हमें ऑईल गरम कर लिया है और जितने भी मैंने मसाले दिखायते हरी मिर्च पोदीना धनिया लाल मिर्च पाउडर रोस पाउडर नमक जो भी था उस सारा मिक्स मैंने गोश्ट प जब तक ऑईल गरम हुआ हमारा और उसके बाद मैंने ऑईल गरम होते हूँ सारी जेस को इसके अंदर डाल दिया है वो सौरी वो वीडियो नहीं बन पाई लेकिन जितने भी मसाले मैंने स्टार्टिंग में दिखायों सारे मसाले आपको गोश्ट में लगा देना है और उसक काली मर्च जावीतरी डाल देंगे और दो तीन हम इसमें पीपल डाल दिया और लॉंग लाइची डाल दी है और दालचीन डाल दी इसमें अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करके बूल लेंगे गोश्ट को बहुत अच्छी तरह से यह देखे गोश्ट को हमने अच्छी तरह से भूल लिया बहुत अच्छा ऑइल आ गया था इसके उपर अब हमने इसमें पानी डाल दिया है अब हम इसे मिक्स करने के बाद इसकी लेड लगा देंगे यह देखे लिड लगाने के बाद हम इसे तीन सीटी तक पकने देंगे जब तक गोश्ट गल रहा है हम ग्रेवी के लिए समान तयार कर लेते हैं यहाँ पर हमने 120 ग्रांड केहू लिया था और उसको हमने भीगा दिया है दो गुंटे से पानी में भीगा हुआ है अच्छी दूरा से वाश्ट करने के बाद एक मुठी हमने मसूर दाल ली है एक मुठी हमने चना दाल ली है एक मुठी मूंग की दाल एक मुठी सफेद उड़त की दाल एक मुठी हमने बासमती चावल लिया है दो टेबल स्पून हमने काजू लिया है और दो टेबल स्पून बदाम लिया है अब गेहों का पानी निकालने के बाद यह सारी जितनी भी दाल और गेहों और काजु बदाम हैं सब को मिक्स करके हम पीस लेंगे अब हम गोश्ट को जग कर लेते हैं कि गोश्ट गला या नहीं मेरे भाई बना रहे हैं तो इसलिए अगर आप हाथ को देखके कंफ्यूज रो रहें कि मेरा हाथ ऐसे कैसे हो गया है तो कंफ्यूज डूना हो मेरे भाई बना रहे हैं वोईस ओवर में दे रही हूं कि गोश्ट पक चुका है बिल्कुल यहां पर हमने ऑईल गरम कर लिया है थोड़ा सा और उसमें जो दाल और गेहूं काजु बदाम पीसा था वह हमने डाल दिया और फटा-फटी से डालने के बाद इसमें पानी आड कर दोगी और उसे चला लोगे फिर जल्दी जल्दी आ पाने निए जल्दी नहीं को बहुत जल्दी तली में लगता है तो मैंने लोग फ्लेम कर दे थी मतलह भाई ने उसके बाद में जल्दी कर लेघा यहां बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है बिल्कुल लंप्री रहना चाहिए यह देखिए और इसे भूंते-भूं कि भाई ने चल आया था अब इसमें गोष्ट डाल देंगे कि यह कि हुंड कि यह देखिए कि सारा गोष्ट डाल डिया है कि अब हम इसे तरह से mix कर लेंगे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद कूकर में जो मसाला लगाता हो उसी में थोड़ा सा पानी डालने का था हमने इसमें पानी भी एड़ कर दिया है एक ग्लास बड़ावला समझ लो उतना ही डाला है बस अब इसके बाद जो हमने ब्राउन प्यास लिखाई थी स्टार्टिंग में वो हम इसमें डाल देंगे और इसे ढखकर हम 15 मिनट के लिए पका लेंगे लो फ्लेम पे 15 मिनट हो गया है अब हम चेक कर लेते हैं यह देखिए बहुत अच्छी थिक हो गई है हलीम बहुती जबरदस्ट पकी है 15-20 मिनट के लिए हमने इसे पकाया था अगर जितने आपको ठीक रखने आप उतनी इसे पकाईए दाल को गिहूं को हमने बात शुरू में भी पकाया था 15-20 मिनट लगातार चलाया था अब हलीम बनके बिलकुल रडी है अब हम इसे डिश आउट कर लेते हैं यह देखिए ह हमने हलीम को डिश आउट कर लिया है और आप यह सोच रहोंगे यह बिर्यानी कहां सहे तो हमारे घर में जादा तर लो बियानी हलीम बिर्यानी खाना पसंद करते हैं साथ में इसको अच्छा लगता है और यहां पर देखिए मैंने थोड़ी सी प्राउन की थी और उसका कर्ची प्याज में डाल सकते हैं वह अलग से आप इसको लिकिन डॉन प्याज और ऑईल के बहुत ही टेस्टी लगता है तो अब अलग से ऐल गरम किजिए इसमें ब्राउन प्याज को ब्राउन कर लीजिए और वह और यह साथ ही इसको डालिए लप्याज भी डालियों और अब मैं डाल भिडियानी पर हलीम डाल दूंकी और अगर आपको खिचड़ा बनाना तो उसके रसिप्वी में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देदोंगी कि खिचड़ा कैसे बनता है और यह जो बिद्यानी मेंसके से सर्फ किया है यह मुरादाबादी बिद्यानी सर्फ की है इसका भी लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगे तो आप ज़रूर चैकर लेजे कि मुरादाबादी बिद्यानी कैसे बनी है अगली रस्मी मिलते हैं जब तक के लिए अल्ला हाफेज